मर्दर परदेश की चित्रकूट विधान सबास सीट पर हुए उपचुनाफ का आज नतीजा आने वाला है वोटो की गिनिती जारी है आटफे राउंड के बाद कॉंग्रेस करीब 17,000 से जादा वोटों से आगे चल रही है चित्रकूट में सीएम शिवराज सिंग चौहान की साख दाउं पर है यहां बीजेपी ने शंकर दयाल त्रिपाठी को मैदान में उतारा था तो कॉंग्रेस नीलानशू चातुर्वेदी को टिकेट दिया था 9 अवंबर को यहां मतदान हुआ था जिसमें करीब 65 फीसद वोटिंग हुई थी चित्रकूट विधान सबाज सीट कॉंग्रेस विधायक प्रेम सिंग के निधन से खाली हुई थी 9 अवंबर को यहां मतदान हुआ था और कॉंग्रेस फिलहाल इस सीट पर आगे चल रही है आपको बता दे बीजेपी ने यहां शंकर द्याल्टर पार्थी को मैदान में उतारा था तो कॉंग्रेस ने निलानशू चातुर्वेदी को टिकेट दिया था ABP News समवा राता, बिजेश कुमार इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए है बिजेश कॉंग्रेस की ही सीट थी और कॉंग्रेस प्रत्याशी आगे चल रहे है दिकी बड़ी बात यह नहीं है कि कॉंग्रेस की सीट थी और ये समझा जा रहा है कि सीट कॉंगेस तो तक्रीबन निकाल ली है वजह बड़ी यही है कि बीजेपी ने जिस पूरी दमदारी से चुनाव लगा था खासकर मुख्यमंत्री शुराज सिंग चुहां तीन दिन इस पूरी कॉंश्टेंसी में तीन दिन ने डिटेरा डालके रहे थे कापी सारे मंति यहां पर आये हुए थे और सबने पूरा दम खम लगाया था कॉंगेस से चीनने के लिए बड़ी बात वहीए कि इस पूरे चुनाव को शिराज सिंग की पतिष्ठा शिराज सरकार की साक से जोड़ के देखा जा रहा है और कॉंगेस ने भी दमदारी से चुनाव लड़ा था मगर जैसा की लग रहा था कि जो यहां की इवा प्रत्याशी है निलानशू चोतरवेदी उनके पक्ष में जारा मदान हुआ और वो अच्छी खासी बढ़त लेके हैं कई सारे मंती थे, कई सारे विधाय के यहां डेरा डालके बैटे हुए थे मगर लगता है जनता ने उनकी बात सुनी नहीं और कॉंग्रेस के पक्ष में वोट किया है बिल्कुल बिजेश आप नजर बनाये रखे लेकिन फिलहाल कॉंग्रेस प्रत्याशी इस सीट पर आगे है इस पर जैसी कोई अपडेट होगा आप तक पहुचाएंगे ये है एबीबी नियूज आपको रखे आगे